बंदराहा गांव के पास सड़क किनारे मिला यासीनपुर निवासी किसान का शव। परिजनों ने हत्या कर शव फेंके जाने की जताई आशंका। बेहटा गोकुल थाना क्षेत्र के यासीनपुर के रहने वाले कुलदीप की ससुराल मझिला के जटहा गांव में है। वह पंद्रह साल से अपनी पत्नी और अपने परिवार के साथ में ससुराल में ही रहते हैं। ससुर गंगाराम ने बताया कि कुलदीप गांव के रवि के साथ ट्रैक्टर से गन्ना लेकर सीतापुर के अजबापुर स्थित चीनी मिल में गए हुए थे। रवि भी उनके साथ गया हुआ था। पिहानी कोतवाली क्षेत्र में ट्रैक्टर से गन्ना लादकर चीनी मिल गए किसान का शव सुबह बंदराहा गांव के पास सड़क किनारे पड़ा मिला। परिजनों ने हत्या कर शव फेंके जाने की आशंका जताई है। वहीं परिजनों का कहना है कि हत्या की वजह अभी नहीं पता है। हत्यारों के बारे में वह कुछ भी नहीं बता पा रहे हैं। बताते चलें कि ट्रैक्टर लेकर रवि तो जो उसके साथ गया था वापस आ गया, लेकिन कुलदीप घर नहीं आया। परिजनों ने रवि से कुलदीप के बारे में जानकारी ली तो उसने कहा कि वह रास्ते में उतर गए थे। हरदोई के अपर पुलिस अधीक्षक दुर्गेश कुमार सिंह ने बताया कि बंदरहा गांव के पास में सड़क किनारे कुलदीप का शव पड़ा मिला है। घटना की सूचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंची और सबको कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा है। और जैसी की आशंका परिजनों के द्वारा जताई जा रही है, पुलिस उसी आधार पर आगे की कार्रवाई कर रही है। अपर पुलिस अधीक्षक ने बताया कि मामले में शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया है और मामले में आवश्यक विधिक कार्रवाई की जा रही है। वहीं अचानक हुई इस मौत के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है।